जाने नीम के हैरान कर देने वाले ओस्दियगुन नमस्कार दोस्तों नीम का ऐरवेद में महत्वपन स्थान है नीम का पेड़ हमें सिर्फ ठंडी छायां ही नहीं देता बलकि अदभूद ओस्दियगुनों से भी बरपूर है नीम का प्रियोग अएरवेदिक और अंगरेजी दवाओं के निर्माण में भी किया जाता है साथ ही कई परकार के सुंदरी प्रसादनों को बनाने में भी नीम का प्योग किया जाता है नीम के पेड़ का हर बाग अपने आप में मैत्वपुन और ओस्दी गुनों से बराववा होता है हमारे देश में हजारों सालों से लोग ओस्दी के रूप में नीम का परियोग करते आ रहे हैं नीम का वेग्यानिक नाम अजा डिरेक्टा इंडिका है और वेग्यानिकों ने अपनी खोज में नीम में पाए जाने वाले विभिन ततों का विसलेशन करने के पसाथ माना है कि नीम का पेड़ अद्भूद औस दिये गुणों से परिप्रून नीम में मिलने वाले विभिन गुण जैसे बेक्टिरिया, नासक, छे रोग नासक, खाज खुजली नासक, चरम रोग नासक, कीट नासक, फपुंदी नासक, वाइरस रोधी, सूजन विरोधी, हर्दे समंदी वह अन्य समस्याओं से भी बहुत उप्योगी माना गया है तो चलिए जानते हैं नीम के कुछ खास उप्योग के बारे में जिने आप घर पर ही कर सकते हैं नीम के फाइदे और उप्योग दात वर मशुडों के लिए नीम का उप्योग दांतों और मुशुडों की समस्या जैसे दांत का हिलना, मुशुडों में सूजन, पायरिया, सांस की, बदबू, आदी, समस्याओं में नीम का दातुन काफी फायदे मन्द है नीम की पतियों को बालकर कुला करने से मुँह में मुझूद बेक्तिया खतम हो जाते हैं जिससे मुँह है की दुरगंद की समस्या खतम हो जाती है और नीम का दातुन करने से दातों में किसी परकार के रोग लगने की संभावना भी नहीं होती अगर आपके दातों में दर्द है या दातों में कीडे लगे हैं तो नीम की छाल को चबाने से आपको काफी फायदा होगा रक्त को सुद करने में नीम का उप्योग जी हाँ नीम में मौझूद गुनकारी तत्वा रक्त को सुद करने में मदद करते हैं या खून में मुझूद विसले पदार्थों को निकाल कर आपका खून साफ करता है अगर आपको किसी परकार का रक्त दोस हो तो आप नीम की 10-12 पकी हुई निमबोलिया रोज चूसने से आपको काफी फायदा मिलेगा बालों के लिए नीम का उप्योग नीम को आप अपने बालों के लिए एक बेतरी इन कंडिशनर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं इसके लिए नीम की 30-40 पत्तियों को 1 लिटर पानी में उबाल कर बालों को धोने से सिर की खुजली रुस्ची हुए बालों का सुखपन जैसी समस्यां दूर हो जाती है और नीम का तेल भी बालों के लिए काफी फायदा पहुचाता है चेहरे और तवचा के लिए नीम का उप्योग नीद हमारी तवचा और चेहरे के लिए भी काफी हितकारी है तवचा के लिए नीम को कई तरह से उपयोग किया जाता है जैसे नीम सहद, नीम का तेल, नीम साबून और नीम का पेश्ट, नीम वाइरस रोधी होने के कारण, कील मुवास से जाईयां वए अन्य तवचा रोगों में लियाब करी है अगर आपको एलर्जी की समस्या है, तो आप नाते समय तीन से चार बूंद नीम का तेल पाने में डाल करना हैं, आपको एलर्जी से रात मिलेगी, और अगर आप मुवास से परेशान है, तो पानी में नीम की पतियां उबाल कर पानी ठंडा होने के बाद, उसी पानी से मुहे कान दर्द थीक कर्णे में नीम का उपयोग, जिन लोगों के कान बहने या कान दर्द होने की समश्या होती है, ऐसे में नीम के तैल का उपयोग कर सकते हैं। नीम के अन्य फाइदे अगर आपके शरीर में कहीं भी दर्द है तो आप नीम के तेल की मालिस कर सकते हैं अगर आपको फोड़े फुंची या अन्य कोई जखम है तो आप नीम के पत्तों को पीछ कर लगाने से काफी फाइदा होगा अगर आपके चेहरे पर काले दाग पानी में डालकर दाग दब्मों पर लगाएं इससे आपका चेहरा दाग रहीत हो जाएगा नीम के तेल में कपूर मिलाकर तौचा पर लगाने से कई प्रकार के चरम रोगों में भी फाइदा होता है अगर खांशी कप और बुखार की समस्या है तो नीम के तेल की दो या तीन बुंदे 7 करें काफी लाब मिलेगा नीम की पत्यों को पीश कर दही में मिलाकर लगाने से दाद खाज खुजली आदी समस्याओं में अराम मिलता है पेट में कीडे होने पर नीम की कुछ पत्यां चबाकर खाने से पेट के कीडे खतम हो जाते हैं रोजाना नीम की 5-7 पत्य खाने से मद्धुमेज जैसी बिमारी में भी लाब होता है ओलिव ओवेल या नारियल तेल में एक चम्मच नीम का तेल मिलाकर लगाने से तौचा में निखार आजाता है